वेलकम बैक टू बीना विलोग्स आप सभी प्यारे वियोर्स का मेरी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज मैं यह वेट लोस रेसिपी शेर करने वाली हूँ जो की जिरो ओल में तयार की है बहुत ही लाजबा रेसिपी है आप जटपट बना के खा सकते हैं कुछ तयार हो ने वाली अमेजिंग टेस्टी डिलिशिस एंड वेरी हैल्दी और लाजबा चिल्ले कर अगर आपको मौर्णिंग ब्रेकफास्ट में फैटलेस हैल्दी और टेस्टी खाना खाना है तो आप और शेट चिल्ले बना के खाई यह जो रेसिपी में आपको शेर कर रही हो बहु मज़ेदार रेशिपी है तो आप भी ये रेशिपी एक बार ट्राइज जरूर कीजिए चलिए देख लेते हैं मैं और चिल्ले किस तरह से बनाती हूं मैंने में मिक्सिंग भाउन में सबसे पहले मैंने 1 आदह कब बेशन डाल लिया है और शाथ में एक कप मैंने ओट्स डाला है इसे मिक्स कर लेते हैं यह रेश लिपी बनाने के लिए मैंने टॉटल 375 ग्रेम्स ओट और 125g बियसन यूज़किया है पहले मैंने 250g ओटस यूज़किया है उसका पॉओं से 400g ओटस एड़ किया है मैंने कुछ करी पत्ता लिए है उसी Jane cana, और 1ts ऐब 200 जींजर गालिक झाम्ट, जमैने का र्रो किया हुआ है लूर्ट टीशच्पून तर्मरीट पाउड़र कुछ करे में ट स्वक्रेद्ट करफ रहा है फ्य कोवाद आपक्टीशच्पून सबस्य ट सबस्ट तर गयिंड कर लें तर्म ट्रीफ नियूनि आनत साथ मैं half tablespoon salt लिया है इसे भी आट कर लेते हैं उसी के साथ मैं half teaspoon अमचोर पाउडर लिया है अगर आप निम्बू खाते तो एक निम्बू नी चोड़ेजे या लेमन जूस डाल सकते हैं बहुत टेस्टी लगेगा उसी के साथ मैं एक छोटा बाउल स्प्रिंग कल ओनियन और garlic lips chopped के ते उसे भी आट कर लेते हैं इससे और भी ज्यादर टेस्टी हो जाएंगे चिल्ले साथ मैं एक छोटा बाउल मैंने coriander lips chopped के हैं उसे भी आट कर लेते हैं और उसी के साथ हमने एक big size onion chopped के हैं उसे भी आट कर लेते हैं साथ ही मैंने तीन टमेटों chopped के हैं इसे भी आट कर लेते हैं और उसी के साथ एक capsicum मैंने chopped के हैं उसे भी आट कर लेते हैं सारे ingredients हमें अच्छी तरह से mix कर लेने हैं अच्छा सा better तयार करना है अगर हमें चिलना ज़्यादा बढ़ाने हैं तो उसके लिए हमें oats की quantity थोड़ा सा बढ़ा देनी होगी इसलिए इसमें मैं half cup oats और add कर रही हूं तो एक cup मैंने oats पहले लिया था half cup में इसमें और add कर रही हूं देड़ कप मैंने oats add किया है और half cup मैंने बेशन लिया है 200 ग्राम मैंने पहले oats डाला था और 125 ग्राम अभी मैं इसमें एड़ कर रही हूं बेटर रिध्रिम रेड़ी है चिलना बनाना स्टार्ट करते हैं चिलना बनाने के लिए एक पैन गरम कर लेंगे पैन गरम कर लिए हलका साइज में oil टच करना है बहुत ज्यादा oil लगाना नहीं है जीरो ओईल में इसमें तयार करेंगे पैन की कोटिंग का भी ध्यान रखना होता है इसलिए हमें हलका सा oil कोट करना है और एक बड़ा स्पून में भरके इसमें बेटर डाल दिया है थोड़ा सा और डालेंगे और अच्छा सा चिलना तयार करेंगे आप बेटर को थोड़ा सा और पतला भी कर सकते हैं आपको किस त्रस्प के चिले बनाने हैं वह आपके पर डिपेंट रहता है आप बड़ा साइज भी बना सकते हैं मैं चोटे चुटे चिले तयार कर रही हूं बहुत चोटे नहीं है मीडियम साइज में इसे तयार कर रही हूं इक साइड जब अच्छी तरह से कोख Έ0 तभी यहामिन पलट नहीं थे के बहुत अच्छी साइड पे और मैंने इसे पहलेट दिया है और दूसरी साइड भी अच्छी तरह से हमें कुक करना है चलए को तो जूरा से घुमा लेते जस्ट रखें Jaco ऊईली ठोड़ा बहुत हमन कर सकते हैं मुर्निंग ब्रेक फास्ट के सबसे रिजी पिए है अगर बेयुट लोज चाहते हैं अ और अगर बेटिंग थे करें वो इस तrifीत है हो Ara घीजी रॉयल में एगो को मैं बहुत ज्यादा टेश्टी िर होती हम इंग्रिणिन्स इसके जो मैं ब्रेक्फास्ट रेसिपी हैं इसी तरह सारे चले तयार कर लिजी जितने भी आपको बनाने हैं यह देखिए अगदम डेड़ी है मैंने प्लेट लगा दी है सर्फ कर दी है आप इसे घरम अगरम खा सकते हैं बहुत ही अच्छे और बहुत ही मज़िदार चले तयार हुए हैं पूरी वीडियो उस करने के लिए अब सभी प्यार रिव्योर्स का तहीं दिल से बहुत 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 धन्यवाद मैं तोड़की दिखा देती हूं आपको यह देखिए कितनी अच्छी तरह से कोख हुए हैं चिला बनाते टाहम हमें ध्यान रखना है कि हमें इसे अच्छी इसमें सर्फ कर सकते हैं या फिर गर्म गर्म चाय के साथ भी से खा सकते हैं आई हूं कि आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगें चलिए मिल दें फिर नहीं एडपर्ट के साथ में तब तक के लिए आप लोक अपना बहुत ख्याल रखें पूरी वीडियो उस करने के आप सभी प्यार रिवियोर्स का तहिए दिल से बहुत बहुत शुकरियां बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार